हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे क्रिया विशेषण के बारे में, यानी कि एडवर्ब। तो बच्चों, सबसे पहले क्रिया विशेषण की परिभाषा जान लेते हैं। अर्थात जो शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं, उन्हें क्रिया विशेषण कहते हैं, जिसे प्रतिदिन, एकाएक, वहाँ, जीवन भर, नीचे, यहाँ से वहाँ तक आदि, ये सब क्रिया विशेषण के उदाहरण हैं। चलिए बच्चों, अब नीचे दिए गए चित्रों को हम ध्यान से देखते हैं और उसमें लिखे वाक्यों को ध्यानपूर्वक पढ़ के समझने की कोशिश करते हैं। जैसे पहले चित्र में मनोरमा कल स्कूल जल्दी आ जाना। अगले चित्र में महिला धीरे धीरे चल रही है। तीसरे में चित्र में मीना दीवार के ऊपर बैठी है। तो बच्चों, इन वाक्यों में जल्दी धीरे धीरे तथा ऊपर शब्द क्रिया की विशेषता प्रकट कर रहे हैं, अतः ये शब्द क्रिया विशेषण है। तो चलिए आप क्रिया विशेषण के भेद भी जान लें। इसके चार भेद होते हैं, कालवाचक, स्थानवाचक, रीतिवाचक तथा परिमाणवाचक। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे कालवाचक क्रिया विशेषण के बारे में। जो शब्द काल से संबंधित अर्थात समय से संबंधित क्रिया की विशेषता बताते हैं, उन्हें कालवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे स्वाति अभी गई है, अर्थात उसके समय का पता लग रहा है कि वह अभी गई है। मीना कल आएगी, समय पता लग रहा है, कल आएगी, तो ये कालवाचक क्रिया विशेषण है। दूसरा है स्थानवाचक क्रिया विशेषण। जो शब्द स्थान से संबंधित क्रिया की विशेषता बताते हैं, उन्हें स्थानवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे यहाँ तो बड़ी गर्मी है, वहां जाओ, अर्थात इससे स्थान का पता लग रहा है, तो स्थानवाचक क्रिया विशेषण। तीसरा है रीतिवाचक क्रिया विशेषण। जो शब्द रीति से संबंधित क्रिया की विशेषता बताते हैं, उन्हें रीतिवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे सुनील मधुर बोलता है, हिरन तेज दौड़ता है, अर्थात इसमें रीति अर्थात उनके कार्य करने का ढंग पता लग रहा है, तो रीतिवाचक क्रिया विशेषण है। चौथा है परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। अर्थात जो शब्द परिमाण से संबंधित क्रिया की विशेषता बताते हैं, उन्हें परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे थोड़ा ठहरो तो सही, जरा सा खा लो, इसमें क्वांटिटी यानी कि परिमाण का पता चल रहा है, तो ये वाक्य परिमाणवाचक विशेषण के उदाहरण हैं।
तो चलिए एक बार इस पाठ को दोहरा लेते हैं। वे शब्द जो क्रिया की विशेषता बताते हैं, क्रिया विशेषण कहलाते हैं। क्रिया विशेषण के चार भेद होते हैं, कालवाचक, स्थानवाचक, रीतिवाचक व परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। तो बच्चों, इस पाठ में हमने क्रिया विशेषण व उसके भेद जाने, उसके चार भेद होते हैं जिनके बारे में हमने पढ़ा। अब आगे इसके बारे में विस्तार पूर्वक जानकारी आपको अगली कक्षा में मिलेगी। अभी आपने केवल इसकी परिभाषा और इसके भेदों को ढंग से समझना है। अब इसका अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।